हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सब?
अच्छे हैं। अच्छे हैं।
वेरी गुड। सो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं सॉल्यूशंस ऑफ Triangle ट्रिग्नोमेट्री का थर्ड फेज स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है?
Yes sir.
सो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कुछ थोड़ा सा बात करना चाहता हूं कि सबसे पहले आपकी प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए इस चैप्टर को पढ़ने के लिए, ठीक है ना? कोई भी चैप्टर हो, यही जरूरी नहीं है, कोई भी चैप्टर हो, आपको सबसे पहला काम आपको ये ये नहीं देखना कि भाई क्वेश्चन बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं, है ना? क्वेश्चन बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं ये आपका बाद का काम है। उससे पहला काम ये है कि कोई भी आ, जैसे चैप्टर है तो उसमें कोई भी रिजल्ट निकल के आ रहा है तो वो किस तरीके से निकल के आ रहा है, ठीक है? आप कहने को तो ये चैप्टर एक फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है, ठीक है, लेकिन इसमें आपको डायरेक्टली अगर फॉर्मूला बेस्ड अगर बोलेंगे तो आप केवल अगर फॉर्मूले याद करते हो तो इससे पूरे क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, ठीक है? सो सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि कोई भी जो रिजल्ट आया है वो किस तरीके से निकल के आया है, इन चीजों के बारे में सबसे पहले आपको जानना होगा। और जब आप ये जान जाएंगे तो सेकंड फेज में फिर आपको ये देखना होगा कि हमसे क्वेश्चन बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं। ओके,
Yes sir.
ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन ऑफ Triangle, ठीक है। देखिए, जैसे कि मैं आपसे सबसे पहला एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, ठीक है ना?
Yes sir.
जैसे कि मान लीजिए कि ये एक राइट एंगल Triangle है। Triangle जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, सबसे पहले सॉल्यूशंस ऑफ Triangle, ठीक है ना? Triangle से रिलेटेड सॉल्यूशंस हम देखेंगे इसमें, ठीक है। मींस उसकी एंगल्स और उनकी साइड्स के बीच में क्या रिलेशन होता है ये देखेंगे, ठीक है। कौन कौन सी प्रॉपर्टीज होती है Triangle की वो देखेंगे। एक्स रेडियस क्या होता है, इन रेडियस क्या होता है, सरकम रेडियस क्या होता है, इनके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं।
Yes sir.
यहां से मैं आपसे सिंपली एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, ठीक है, कि जैसे मान लीजिए कि एक राइट एंगल Triangle है। अब राइट एंगल Triangle में तो आप ये जानते ही हो कि राइट एंगल Triangle में एक राइट एंगल होगा, जैसे कि आपको यहां पर
Yes sir.
Yes sir.
दिख रहा है, ठीक है।
Yes sir.
अब आप मुझे बताइए कि इसमें हाइपोटेनस कौन सा है?
Longest side.
लॉन्गेस्ट साइड, ठीक है ना, वेरी गुड। तो हाइपोटेनस तो आपको दिख गया होगा, ये है, ठीक है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें कौन सा बेस है और कौन सा परपेंडिकुलर है, क्योंकि राइट एंगल Triangle में एक बेस होता है, एक हाइपोटेनस होता है और एक परपेंडिकुलर होता है, जैसा कि आपको पता है, ठीक है।
Yes sir.
सो मुझे बताइए इसमें कि कौन सा बेस होगा।
थीटा के सामने वाला पैरेलल परपेंडिकुलर और जो लास्ट में होगा वो बेस।
वेरी गुड। इसका मीन्स आप डायरेक्टली नहीं बता सकते कि कौन सा बेस होगा और कौन सा परपेंडिकुलर होगा। जनरली हम क्या बोल देते हैं कि ये बेस है और ये परपेंडिकुलर है, ठीक है ना? लेकिन डिपेंड करता है कि थीटा कौन सा है, कौन सा एंगल के बारे में आप बात कर रहे हो।
Yes sir.
अगर थीटा ये है तो ये थीटा के जस्ट सामने वाला परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है, और बचा हुआ बेस हो जाएगा, ठीक है। तो इस बेसिस पर आप ये कह सकते हो कि ये बेस है और ये परपेंडिकुलर, ठीक है ना। अगर आपको ये चीज पता नहीं होती और आप डायरेक्टली इसको बेस बोल देते, ठीक है ना, इसको परपेंडिकुलर बोल देते, तो थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता, ठीक है ना। सो आपको पहले तो ये पता होना चाहिए कि कोई भी चीज कैसे हो रही है।
Yes sir.
कहने का मतलब ये है, मैं आपको ये दिखाना चाहता था इसलिए मैंने ये एग्जांपल लिया है, ठीक है। सो अब चलते हैं हम हमारे चैप्टर के ऊपर। सो सबसे पहले मैं बेसिक बेसिक बात करूंगा आपसे, जैसे Triangle के बारे में आप क्या जानते हो, है ना। जैसे कि मान लीजिए कि हम कोई भी एक Triangle कंसीडर कर रहे हैं, कि जैसे ये एक Triangle है ए बी सी, ठीक है। तो ये तो आप जानते हो कि ये वाला कौन सा एंगल है बेटा, ए, ये वाला बी और ये वाला।
B C.
अच्छा, आप जानते हो ये स्मॉल ए होता है, ये सामने वाली साइड, ए के जस्ट सामने वाली साइड स्मॉल ए होती है,
No sir.
ठीक है ना। तो अब से ये जानो आप कि अगर किसी भी Triangle में कोई भी एक एंगल है, जैसे मैंने ये ए बोल दिया, तो ए के जस्ट सामने वाली साइड कौन सी होगी बेटा, बीसी। कौन सी होगी?
B C.
और उस बीसी को आप क्या नाम दे दोगे, स्मॉल ए, ठीक है। अब ये जो है ये बीसी की लेंथ है, किसको डिनोट कर रहा है बेटा, बीसी की लेंथ को डिनोट कर रहा है, ठीक है।
Yes sir. B C की लेंथ हो।
अच्छा, अगर ये बी है तो इस बी के जस्ट सामने वाली साइड कौन सी है,
Small B S C.
Small B, means कहने का मतलब एसी साइड है ना, और एसी आप क्या लिख सकते हो, स्मॉल बी लिख सकते हो।
Yes sir.
अब बेसिकली ये बी जो है, स्मॉल बी, ये किसको डिनोट कर रहा है, एसी लेंथ को डिनोट कर रहा है।
A C
किसको डिनोट कर रहा है, लेंथ को, ठीक है।
A C length.
अगर मैं बात करूं कि ये ए बी है तो ये किससे, किससे हम डिनोट करेंगे इसको,
Small C.
स्मॉल सी से, ठीक है। तो एक चीज आपको पता होना चाहिए।
Yes sir.
आप कुछ चीजें जो हम जानते हैं, जैसा कि हमने अभी बोला कि जो ए है वो क्या होगा बेटा, बीसी होगा, ठीक है ना। बी क्या होगा, सी होगा, और सी क्या होगा, ए बी होगा।
A C. A B.
आ गई बात समझ में?
Yes sir.
फिर आपको एक और चीज पता होनी चाहिए, वैसे तो आपको पता ही होगी। अगर मैं आपसे पूछूं कि angle A plus angle B plus angle C sum कितना होगा बेटा,
One eighty.
180 डिग्री। कितना होगा बेटा, 180 डिग्री।
One eighty.
और इसको पाई से भी डिनोट करते हैं, आपको पता है ना,
Yes sir.
ठीक है। उसके बाद में और छोटी हम बात करते हैं पेरीमीटर की। तो आपने पढ़ा होगा नाइन्थ क्लास में हीरोन्स फॉर्मूला, पढ़ा था?
Yes sir. नाम।
तो हीरोन्स फॉर्मूला में आपने पढ़ा था पेरीमीटर का मतलब होता है टू एस, है ना। और एस का मीनिंग क्या होता है बेटा,
Yes sir.
सर भूल गए।
एस का मीनिंग होता है सेमी पेरीमीटर। क्या होता है बेटा?
Semi perimeter.
सेमी पेरीमीटर, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पेरीमीटर की बात करूंगा तो सेमी पेरीमीटर अगर एस है तो बताओ पेरीमीटर क्या होगा बेटा? टू एस होगा, है ना।
Two S.
भाई अगर मैं बोल रहा हूं सेमी, सेमी का मतलब हाफ कर रहा हूं मैं, अगर मैं आपसे बोलूं फुल तो फिर टू एस हो जाएगा, डबल कर देंगे उसका।
Yes sir.
So two S is equal to क्या होगा बेटा? A plus B plus C होगा कि नहीं होगा?
C. Yes sir.
और अगर मैं सेमी पेरीमीटर निकालूंगा तो क्या आएगा बेटा? A plus B plus C divide by two.
Plus B plus two.
बोलो बात समझ में आएगी नहीं आई?
Yes sir.
ठीक है, यहां तक चीजें समझ में आ रही है ना, कोई दिक्कत?
Yes sir. No sir.
ठीक है। उसके बाद में देखो कि अगर मान लो वही Triangle में कंसीडर कर रहा हूं, सेम Triangle मैंने वापस से कंसीडर कर लिया, बताओ ए कहां पर होगा, कौन सी लेंथ होगी ये?
B C.
B C, very good. ये तो हो जाएगी ए, स्मॉल ए, ये क्या हो जाएगी और ये,
Small b. Small c.
ठीक है ना। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि A plus B plus C pi होता है, ये तो पता ही है आपको।
Yes sir. Yes sir.
अब अगर मान लीजिए कि मैं ए को यहां रखता हूं और बी और सी को राइट हैंड साइड में लेके जाता हूं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? Pi minus Plus C, ये हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
B. Yes. Yes sir.
है ना आसान। अब हम दोनों तरफ क्या कर रहे हैं, साइन ले रहे हैं, है ना, take sine on both side. अगर दोनों साइड में हम अगर साइन कंसिडर करेंगे तो ये साइन हो जाएगा ए इज इक्वल टू हो जाएगा sine
Sine B plus C.
pi minus B plus C, होगा कि नहीं होगा बेटा?
Yes sir.
आपको पता है साइन पाई माइनस थीटा कितना होता है?
Sine theta.
कितना होता है बेटा?
Sine theta.
Very good. सो यहां पर हम क्या लिख देंगे, sine A is equal to sine
B plus C.
B plus C, ठीक है। तो ये एक रिजल्ट निकल के आया। आपको डायरेक्टली रिजल्ट याद रखना है कि साइन ए अगर कहीं लिखा हुआ है तो हम जरूरत पड़ने पर उसको साइन बी प्लस सी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। आ गई बात समझ में?
Yes sir.
ठीक है। अब इस पूरे चैप्टर में खास एक इंपॉर्टेंट बात यह है, बहुत खूबसूरत चैप्टर है कि अगर हमें कोई भी एक चीज पता चल गया, एक रिजल्ट निकल के आ गया, तो बाकी बचे हुए रिजल्ट जो है ना साइक्लिक ऑर्डर में हम निकाल लेते हैं। अब साइक्लिक ऑर्डर ये क्या होता है, जैसे कि मान लो साइक्लिक का नाम से पता चल रहा है साइकिल, है ना, सर्कल।
Yes sir.
सो यहाँ पर अगर ए रखूंगा मैं, यहाँ बी रखूंगा, यहाँ पर सी रखूंगा, तो हमें एंटी क्लॉकवाइज हमें साइकिल चलानी है, ठीक है। जैसे कि यहाँ ए बी सी, अगर यहां से स्टार्ट कर रहे हैं बी से तो बी सी ए, ठीक है। अगर सी से स्टार्ट कर रहे हैं तो ए बी।
Yes sir.
बात समझ में आई?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। तो बस अब जैसे एक रिजल्ट ये निकल के आया, अभी ये मैं बात कर रहा हूं, ये मैंने small A small B small C के रिलेटेड में बात करी, ठीक है ना। अभी जो रिजल्ट हमने निकाला ये किसके रेस्पेक्ट में है? Capital A capital B capital C.
Side
Capital A capital B capital C क्या है बेटा?
triangles के ये
एंगल्स। क्या है बेटा?
Angle
एंगल
एंगल्स। और small A small B small C क्या है?
एंगल की लेंथ
हाँ नहीं, साइड लेंथ क्या है बेटा?
side side length.
साइड, है ना। ये स्मॉल ए किसको डिनोट कर रहा है? बीसी साइड लेंथ को डिनोट कर रहा है। ये बी किसको डिनोट कर रहा है? एसी साइड लेंथ को डिनोट कर रहा है, ठीक है। और ये सी किसको डिनोट कर रहा है? ए बी साइड लेंथ को डिनोट कर रहा है। बोलो बात समझ में आई?
Yes sir.
ठीक है। तो अगर देखो अभी तो हम यहाँ पर capital A capital B capital C के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, तो यहां पर भी साइक्लिक ऑर्डर रूल जो है यहां पर लगेगा। अब देखो यहां पर अगर ए है तो यहां पर क्या है? बी प्लस सी है या नहीं है, है ना।
Yes sir.
यहां पर ए है, यहां पर बी प्लस सी है। तो इसी तरीके से हम रिजल्ट निकाल सकते हैं। Sine B is equal to sine, बताओ ब्रैकेट में क्या आएगा?
A
C C plus A.
C plus A. क्या आएगा बेटा?
C plus है।
प्लस ए। कैसे पता चला? साइक्लिक ऑर्डर। जैसे कि मान लो यहाँ ए लिख दिया, यहाँ बी लिख दिया और यहाँ सी लिख दिया। अभी यहां पर कौन था? बी, है ना।
C
तो बी से बी को छोड़ करके स्टार्ट करो, तो बी के बाद में यहाँ क्या है? सी ए। क्या है?
सी है।
दिख रहा है?
Yes sir.
तो एक रिजल्ट ये निकल के आ गया। इसका मतलब ये है कि जहां पर कभी हमें साइन बी की जरूरत पड़ जाएगी, मतलब B plus C plus A की जरूरत पड़ जाएगी, और साइन बी अगर दे रखा हो तो हम उसे कन्वर्ट कर सकते हैं साइन सी प्लस ए में। बोलो बात समझ में आई?
Yes sir.
तो थर्ड रिजल्ट कैसे निकलेगा? Sine
C
C B
C is equal to बोलो
A plus B sine A plus
A plus B
sine
A plus B.
C
A plus B.
A B, है ना, ए प्लस बी। ठीक है,
Yes sir.
Yes sir.
यहां तक समझ में आया? कोई दिक्कत यहां तक?
No sir.
ठीक है। Triangle की एक और प्रॉपर्टी के बारे में हम बात करेंगे। ये तो प्रॉपर्टी है ही सही, आपको याद रखना है कि कभी भी अगर साइन ए आ जाए तो हम उसको साइन बी प्लस सी से रिप्लेस कर सकते हैं, है ना। वहां पर हमारा क्वेश्चन आसान हो जाएगा। अब कौन सी ऐसी जगह होगी वो हम उसके बारे में भी बात करेंगे, है ना, कुछ समय बाद में। सो Triangle की नेक्स्ट प्रॉपर्टी के बारे में हम बात करते हैं। ये Triangle है ए बी सी।
ये हो जाएगा ए, बी सी लेंथ जो होगी वो स्मॉल ए हो जाएगी, ए सी लेंथ स्मॉल बी हो जाएगी और A B length small C हो जाएगी। तो आपको, आपने पढ़ा होगा कि Triangle की कंडीशन क्या होती है, कोई बता सकता है मुझे Triangle की कंडीशन? छोटी क्लासेस में हमने पढ़ा है Triangle की कंडीशंस क्या होती है। Triangle कब, हाँ हाँ बोलो।
A plus A plus B plus C one eighty हो, होगा।
नहीं, वो तो, वो तो अपन ने एंगल के बारे में बात करी। अगर मैं बात कर रहा हूँ साइड्स के रेस्पेक्ट में, तो मैं आपसे पूछूं कि Triangle कब बनता है, कब बनता है Triangle? Triangle की बेसिक प्रॉपर्टी सबसे क्या होती है कि कब Triangle क्रिएट होगा, बता सकते हैं कोई?
तीन साइड होगी क्लोज स्ट्रक्चर में।
हम्म, देखो Triangle हमेशा तभी क्रिएट होगा जब किन्हीं भी दो साइड का सम, कोई भी दो साइड ले लो आप, जैसे मैंने ये एक ए ले ली और एक बी ले ली, मींस ए का मतलब क्या है बी सी और बी का मतलब क्या है ए सी, इन दोनों का सम जो है ना हमेशा तीसरी साइड से बड़ा होगा। आ गई बात समझ में?
Yes sir.
तो ये बहुत बेसिक कंडीशन, कंडीशन है कि कोई भी साइड्स अगर आपको दे रखी हो, साइड लेंथ अगर आपको दे रखी हो, तो उससे Triangle क्रिएट होगा या नहीं, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि किन्हीं भी दो साइड को मैं उठाऊं और उनका सम कर दूं तो पता चले कि तीसरी साइड से हमेशा बड़ा होना चाहिए। आ गई बात समझ में?
Yes sir.
देखो वापस से मैं यहां पर साइक्लिक ऑर्डर लगाऊंगा, जरूर नहीं कि A plus B greater than C हो, ठीक है ना। बी प्लस सी अगर मैं करूं तो वो ग्रेटर देन होना चाहिए ए से, मींस समझ में आया आपको?
Yes sir.
और अगर सी प्लस ए अगर मैं कर रहा हूं एडिशन तो वो किससे बड़ा आना चाहिए, बी से, ठीक है।
बी से।
तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि किन्हीं भी दो साइड का सम जो है वो तीसरी साइड से बड़ा होना चाहिए। अच्छा, Triangle कब नहीं बनेगा इसके बारे में बता सकते हो? Triangle कब नहीं बनेगा? जस्ट अभी मैंने बोला आपसे कि ये Triangle तभी बनता है जब A plus B greater than C हो। इसका मतलब कभी भी अगर दो साइड का सम अगर या तो इक्वल आ जाए सी के या फिर लेस देन आ जाए सी के, तो कभी Triangle क्रिएट हो सकता है क्या?
No sir.
नहीं, है ना, कभी Triangle क्रिएट नहीं होगा। और अगर मान लो ये कंडीशन आ गई A plus C, sorry A plus B करना था मुझे, ठीक है, और अगर ये वाली कंडीशन ट्रू हो गई तो उस केस में एबीसी कोलिनियर होते हैं। क्या होता है बेटा?
कोलिनियर,
अच्छा, कोलिनियर का मतलब क्या होता है?
एक ही लाइन पर।
हाँ, एक ही लाइन पर होंगे तीनों, तीनों जो होंगे एक ही लाइन पर होंगे, है ना। जैसे मान लो ये ए है, ये खैर अभी तो हम साइड लेंथ की बात कर रहे हैं, है ना, ये तो साइड लेंथ की हमने बात करी, तो आपको ये बेसिक प्रॉपर्टी तो याद ही रखनी है। मैं ये पॉइंट के बारे में हम समझा सकते हैं कि अगर पॉइंट ये इस तरीके से होंगे तो आपके कोलिनियर पॉइंट होंगे। अभी पॉइंट के बारे में बात नहीं कर रहे, अभी लेंथ के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए इसको मैं आगे कैरी नहीं करूंगा, ठीक है। तो आप इतना समझो अभी फिलहाल कि दो साइड का अगर हम सम करें तो वो तीसरी साइड से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए।
यस सर। बड़ा।
आ गई बात समझ में?
Yes sir.
तो ये Triangle के बारे में सारी बातें जो थी वो मैंने आपको बता दी, इंपॉर्टेंट, जो कि आपको बेसिक पता रहना ही चाहिए, ठीक है ना। क्वेश्चन कहीं से भी क्रिएट हो सकता है, ठीक है ना। तो यही चीज है कि आपको जो है ना कोई भी चैप्टर अगर स्टार्ट कर रहे हो ना तो सबसे पहले उसकी बेसिक बेसिक चीजें पता होनी चाहिए। जैसे बेसिक बेसिक चीजें पता होगी, कोई भी बड़ा क्वेश्चन आएगा वो हमेशा बेसिक चीजों से ही मिलकर बना होगा, ठीक है।
Yes sir.
सो स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर, जिसमें से हमने सबसे पहले बेसिक बातें कर ली। दूसरा हम पढ़ रहे हैं अब प्रॉपर्टी साइन रूल। किसी भी Triangle में साइन रूल क्या होता है, ठीक है ना, ये बारे में हम बात कर रहे हैं। तो साइन रूल बेसिकली क्या कहता है, सबसे पहले स्टेटमेंट है ना, साइन रूल कहता है कि sides are proportional to the sine of opposite angle. तो साइन रूल बेसिकली ये कहता है। अब ये क्या चीज है, देखो ये एक Triangle है ए बी सी, बोलो है या नहीं है?
Yes sir.
इसमें तीन एंगल है जैसा कि हम देख सकते हैं, और मैंने आपको ये भी बता दिया कि ये स्मॉल, ये बीसी साइड स्मॉल ए होगी, एसी साइड स्मॉल बी होगी, और ए बी साइड जो होगी वो स्मॉल सी होगी। तो इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग इसने क्या बोला, sides are proportional to the sine of the opposite angle. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कोई सी भी साइड आप उठा लो, जैसे कि मान लो मैं साइड बीसी उठा रहा हूं, बीसी को क्या बोलेंगे हम, स्मॉल ए, है ना। तो कोई भी साइड जो है वो प्रोपोर्शनल होती है, ये प्रोपोर्शनल का साइन है, जानते हो ना आप इसको,
Yes sir.
है ना। कोई भी साइड ले लो आप तो वो प्रोपोर्शनल होगी किसके, साइन ऑफ ऑपोजिट एंगल। यानी इसके जो ऑपोजिट एंगल है, इसके ऑपोजिट एंगल कौन सा है बेटा, इस, इस ए के ऑपोजिट एंगल कौन सा है,
ए।
ए, अरे यही तो है ना, अरे ये, इस, इस ए के ऑपोजिट एंगल कौ-, कौन सा है, यही तो है ना,
हाँ। हाँ।
Yes sir.
है ना। तो इसका साइन लेंगे, तो साइन लेंगे तो बेटा ये तो लिखूँगा ना मैं साइन ए,
Yes sir.
है ना, बस यही चीज ये बोलता है साइन रूल।
Yes sir.
तो अब आप मान लो कि जब आपने ये उठाया है तो आपको ये भी उठाना पड़ेगा, तो फिर तो बीबी जो होना चाहिए वो किसके इक्वल होना चाहिए बेटा, किसके प्रोपोर्शनल होना चाहिए,
साइन बी के।
साइन बी के।
और सी किसके प्रोपोर्शनल होना चाहिए?
Sine C.
Sine C के।
साइन सी के। अब आपने पढ़ा होगा physics में कि कभी भी हम प्रोपोर्शनल साइन हटाते हैं तो एक कांस्टेंट लगाना पड़ता है हमें।
Yes sir.
तो बताओ कोई कांस्टेंट क्या लगाए हम? के लगा दें,
Yes sir.
है ना, के लगा देते हैं, लैम्डा लगा दो, जो भी इच्छा पड़े वो लगा देते हैं, लेकिन हम तो लगा दें के, है ना, ये सबसे अच्छा लगता है हमें। तो B is equal to K sine B और C is equal to K sine C. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही?
Yes sir.
तो यहाँ, यहाँ से हम के की वैल्यूज निकाल लें क्या ए बी सी की टर्म्स में?
Yes sir.
तो बताओ के की वैल्यू क्या निकल के आएगी?
A upon sine A.
A upon sine A निकलेगी कि नहीं निकलेगी बेटा?
निकलेगी।
बी अपॉन साइन बी, और यहाँ से के की वैल्यू निकालेंगे तो निकलेगी
A upon sine C.
C upon sine C.
Sine C निकलेगी।
Yes sir.
सभी के की वैल्यूज है या नहीं है?
है।
है ना, तो हम इसको बराबर कर सकते हैं ना, यानी A upon sine A is equal to B upon sine B
Yes sir. Equal to
Sine B.
Equal to
is equal to C upon
Sine C.
Sine C. तो बेटा यही होता है साइन रूल, ठीक है।
Yes sir.
जरूरी नहीं है कि हम इसे ऐसे ही पढ़े, इसको उल्टा करके भी पढ़ सकते हैं, ऐसे ही पढ़ सकते हैं इसको। Sine A upon A is equal to sine B Upon B is equal to Sine
upon B. Sine.
Sine C.
C upon C.
Yes sir.
बोलो बेटा बात समझ में आई?
Yes sir.
ठीक है, तो ये बेसिकली साइन रूल होता है। आपको साइन रूल याद रखना है, डायरेक्ट रिजल्ट याद रखने हैं, है ना। रिजल्ट तो डायरेक्ट याद रखने पड़ेंगे, लेकिन ये कहाँ से आए, कैसे आए, क्या साइन रूल कहता है, इसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। क्योंकि क्वेश्चन में आपसे देखो डायरेक्टली बहुत कम ऐसे चांसेस होते हैं कि एग्जाम में क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली इस फॉर्मूले पे पूछे, है ना, कहीं से भी वो थोड़ा सा ट्विस्ट करके दे सकता है। तो उसके लिए आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए कि भाई साइन रूल एक्चुअली होता क्या है, ठीक है।
Yes sir.
सो नेक्स्ट आगे चलते हैं हम। ये तो हो गया हमारा साइन रूल। अच्छा, इसका प्रूफ देख लो आप, इसका एक बार प्रूफ देख लेते हैं हम, ठीक है ना। अच्छा, प्रूफ, प्रूफ किस लिए देख रहे हैं, क्यों देख रहे हैं प्रूफ, क्या जरूरत आन पड़ी? जरूरी थोड़ी है, हम तो डायरेक्टली वो रूल भी याद रख लेते और हमारा काम भी हो जाता। लेकिन एक्चुअली होता क्या है कि जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, शीट सॉल्व करोगे, स्टडी मटेरियल जब आप सॉल्व करोगे, तो आपको पता लगेगा कि आपका डायरेक्टली क्वेश्चन बन नहीं रहा है, ठीक है ना, डायरेक्टली नहीं बनेगा क्वेश्चन, है ना। कुछ, कुछ केसेस में क्या होगा, आपको कुछ प्रोसीजर्स आने चाहिए, कुछ ऐसे प्रोसीजर्स आने चाहिए जो Triangle की प्रॉपर्टीज में हम कैसे लेके आए, है ना। तो ये रिलेशंस आपको पता होनी चाहिए किस तरीके से हम इनके प्रूफ्स वगैरह कर सकते हैं, है ना। कुछ जगह से आपको पता चलेगा, अभी मैं एक क्वेश्चन आपको लूंगा तो वो प्रूफ में से ही निकल के आया है बेसिकली, है ना। अगर वो आपको पता नहीं होगा तो आप वो क्वेश्चन नहीं कर सकते, और क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, है ना। तो यहाँ पर प्रूफ्स का भी जो है मेन रोल है। तो आप, आपका करना क्या है अब बेसिकली, मैं आपको बोलता हूं कि आपको तो जो मैं डायरेक्टली पढ़ा रहा हूं ना अभी, जो आपसे प्रूफ भी करवा रहा हूं ना, तो उसको जाकर के घर पे एक बार आप अपनी तरफ से लिखें और अपनी तरह से उसको याद रखें, ठीक है ना।
Yes sir.
क्वेश्चन 100% बनेंगे, इसकी गारंटी मैं आपको देता हूं, 100% क्वेश्चन बनेंगे।
Yes sir.
लेकिन आपको सिर्फ अभी आपकी प्रायोरिटी ये होनी चाहिए कि आपको जो प्रूफ्स बताए गए हैं वो कैसे आए, आपको जो रिजल्ट बताए गए हैं वो रिजल्ट कैसे आ रहे हैं, बस इतना सा पता होना चाहिए आपको। क्वेश्चन 100% बनेंगे, हम बैठ करके यहां पर सोल्व करेंगे दोनों, ठीक है।
Yes sir.
तो प्रूफ देखो अब आप कैसे आया, साइन रूल कैसे आया होगा, तो वो देखो आप। जैसे कि मान लीजिए कि ये एक Triangle है, है ना, ए बी सी एक Triangle है। अब नाम से पता चल रहा है साइन रूल। तो पहली बात तो आपको किसी भी Triangle में आ, साइन कैसे निकालते हैं वो आना चाहिए, है ना। तो आपने पढ़ा होगा बचपन में, ठीक है ना, साइन थीटा क्या होता है बेटा, sine theta
P upon H.
P upon H, बस इतना तो पता ही है ना आपको।
Yes sir.
अच्छा, बाय डिफॉल्ट आपने बोल दिया पी अपॉन एच, लेकिन क्या ये राइट एंगल Triangle है क्या?
No sir.
तो फिर इसका मतलब हमें कहीं ना कहीं से राइट एंगल Triangle बनाना पड़ेगा,
Yes sir.
तभी आएगा साइन। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हम यहाँ ए से एक परपेंडिकुलर क्रिएट कर रहे हैं बीसी के ऊपर। अगर एक परपेंडिकुलर डाल रहे हैं तो बोलो ये 90 डिग्री पर होगा,
Yes sir.
और 90 डिग्री पर होगा तो ये Triangle जो बनेंगे ए बी एल, तो बताओ ये क्या राइट एंगल Triangle नहीं बनेगा,
बनेगा।
है ना। इसी तरीके से ए सी एल, क्या ये राइट एंगल Triangle नहीं होगा? होगा, ठीक है।
Yes sir.
अब यहां देखो आप, इन Triangle A B L, बेटा ध्यान से देखना है ना, ए बी एल में देखो आप, ये वाला Triangle कंसीडर कर रहा हूं मैं, ए बी एल। इस Triangle में क्योंकि हम साइन रूल निकाल रहे हैं, क्या रूल निकाल रहे हैं बेटा? साइन।
Sine rule.
नाम से पता चल रहा है हमें साइन थीटा के ऊपर वर्कआउट करना है बस, कॉस से कोई मतलब नहीं है, सेक से कोई मतलब नहीं है, हमें किस पे वर्कआउट करना है बेटा?
Sine.
साइन, है ना। तो इन Triangle A B L हमें निकालना है बेटा साइन, लेकिन अब साइन कौन सा एंगल का लें, है ना। तो उसके लिए मैं देख रहा हूं कि मुझे Triangle जो लेना है वो लेना है ए बी एल। तो ए बी एल यही Triangle है या नहीं है,
Yes sir.
है ना। इसमें आप बता सकते हो कि हाइपोटेन्यूज कौन सा है,
A B.
ए बी, है ना। और ए बी को मैं क्या लिख सकता हूं, Small C, B length को स्मॉल सी लिख सकते हैं ना।
Yes sir. Yes sir.
अच्छा, अब मैं आपसे पूछ रहा हूं ए बी एल में मुझे बताओ बेस कौन सा है और परपेंडिकुलर कौन सा है?
B L.
बी एल क्या है?
Base.
बेस। अब फिर वही मैंने बताया ना आपको कि यहां पर ये चीज तो आप जानते थे कि सर थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, लेकिन आप यहां पर मुझे बता रहे हो कि नीचे वाला बी एल जो होगा वो बेस होगा।
हाँ, क्योंकि सर बी बीच में है और
हाँ हाँ, तो, तो कहने का मतलब ये है कि हम किस पर वर्कआउट कर रहे हैं? बी एंगल के ऊपर, है ना। तो मैं साइन ऑफ बी निकाल लूं
यस सर.
तो बेस हमारे लिए क्या हो जाएगा बेटा,
B L
और परपेंडिकुलर कौन सा हो जाएगा?
A
A L.
L.
Perpendicular L ही होगा बेटा।
हाँ।
और अगर ये परपेंडिकुलर होगा तो साइन थीटा क्या होता है? Perpendicular upon hypotenuse,
Yes sir.
का मतलब A L upon C,
A yes sir.
सही लिखा?
Yes sir.
यहां से हम ए एल की वैल्यू निकाल लेंगे सी साइन बी, ठीक है। इसको नाम दे दिया इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। इसी तरीके से इन Triangle, अभी ये वाला Triangle हो गया कि नहीं हो गया?
Yes sir. हो गया।
अब ये वाला Triangle लेंगे हम, इन Triangle ए सी एल, बताओ ये भी राइट एंगल Triangle है।
Yes sir.
अभी हम अगर साइन सी एंगल पर बात करें तो साइन सी बोलो क्या होगा, अब आप बता दो खुद ही।
A L upon
A L upon
small L small B B
small B, देखो ये अब की बार हाइपोटेन्यूज बनेगा ना ए सी, और ए सी को हम क्या लिख सकते हैं? बी, बी के जस्ट सामने वाली साइड स्मॉल बी होती है, ये लिख दिया हमने। तो यहां से भी हम क्या करेंगे बेटा, ए एल निकाल लेंगे, क्या, आ, क्या आ जाएगा? बी साइन
C
सी, ठीक है, ये टू हो गया। अब अगर मैं इक्वेशन वन में डिवाइड कर दूं इक्वेशन टू से तो बताओ क्या आएगा? A L upon A L is equal to C sine B upon B sine C,
C sir. Yes sir.
आएगा कि नहीं आएगा?
आएगा।
ए एल से ए एल कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ कितना आ जाएगा? वन
Yes sir.
आएगा ना। तो मैं इस, इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या, B upon sine B is equal to C upon sine C, क्या हम ऐसा लिख सकते हैं?
Yes sir.
कैसे? ये बी को मैं लेके गया उधर न्यूमरेटर में चला गया,
Yes sir.
फिर ये साइन बी जो है यहां पर न्यूमरेटर में उधर ले जाऊंगा तो डिनोमिनेटर में, इधर क्या बन जाएगा basically B upon sine B, और इधर क्या बच जाएगा सी अपॉन साइन सी,
Denominator. Yes sir.
है ना। इसको मैं अल्फा नाम दे देता हूं, इक्वेशन अल्फा दे सकते हैं ना, नाम तो कोई भी दे सकते हैं इक्वेशन का।
है ना?
Yes sir.
अच्छा, अगर देखो इसी Triangle में, इसी Triangle में अगर मान लो मैं यहां से परपेंडिकुलर डालता हूं इस पर, अब की बार मैंने परपेंडिकुलर किस पर डाला, बी से एसी पर, एसी पर डाला, तो ये यहां पर दो Triangle बने कि नहीं बने?
Yes yes sir.
एक ये छोटा वाला Triangle और एक बड़ा वाला Triangle बना कि नहीं बना बताओ?
बना।
बना। एक बार फिर मैं आपको दिखा देता हूं। अब की बार मैं यहां से परपेंडिकुलर डाल रहा हूं इसके ऊपर, ये स्मॉल ए साइड होगी, ये स्मॉल बी साइड होगी और ये स्मॉल सी साइड होगी। अब की बार मैं इसको एम कंसिडर कर लेता हूं। तो अब की बार हम Triangle पे बात करेंगे, इन Triangle A B M, है ना, राइट एंगल Triangle है बेटा,
Yes sir. Yes sir.
है ना। तो यहां पर मुझे, क्योंकि मैं साइन पे बात कर रहा हूं तो मुझे साइन निकाल लेना चाहिए, लेकिन अब क्वेश्चन ये होता है कि हम कौन सा एंगल का साइन निकालें।
Yes sir.
तो देखो ये, ये राइट एंगल Triangle है, तो मैं इस ए के बारे में बात कर लेता हूं, साइन ए निकाल रहा हूं बेसिकली मैं। तो बताओ अब आप क्या होगा, ये साइन है
A A M upon M B.
A M upon A M क्यों होगा? ये थीटा कंसिडर कर रहा हूं ना, तो थीटा के जस्ट सामने वाला क्या होगा बेटा,
Hypotenuse.
परपेंडिकुलर। थीटा के जस्ट सामने वाला परपेंडिकुलर होगा।
Yes sir.
अरे 90 डिग्री के सामने वाला हाइपोटेनस होता है ना, तो ये 90 डिग्री के जस्ट सामने वाला तो ये है ना, ये है ना, तो ये तो हो गया आपका हाइपोटेनस, और परपेंडिकुलर कौन सा हो गया, बीएम हो गया कि नहीं हो गया?
हाँ। Yes sir.
तो बीएम अपॉन सी सकते हैं कि नहीं ले सकते बताओ?
Small C. Less.
ले सकते हैं ना, कोई टफ बात तो नहीं कर रहे ना।
Yes sir. No sir.
सिर्फ हम क्या कर रहे हैं, एक ही Triangle को दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं बाय यूजिंग परपेंडिकुलर, है ना। और यहाँ पर दो Triangle बन रहे हैं, राइट एंगल Triangle, दोनों Triangle में से हम साइन के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि मैं साइन रूल लिख रहा हूं, इसलिए यहाँ पर मैंने साइन थीटा निकाल लिया। अब यहाँ पर से भी हम क्या करेंगे, बीएम की वैल्यू निकाल लेंगे। बोलो क्या आ जाएगी, C upon sorry C sine A आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा?
Yes sir.
सी साइन ए। अरे बोर तो नहीं हो रहे
No sir.
ना? थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा पेशेंस रखो, बस इसको समझने की कोशिश करो। आपको डायरेक्ट रिजल्ट याद रखना है, बस एक बार मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि ये कैसे आता है। प्रोसीजर इज वेरी इंपॉर्टेंट है ना, क्योंकि क्वेश्चंस में प्रोसीजर का यूज होगा। सो, यहां पर B M is equal to क्या होगा बेटा, सी साइन ए, है ना।
Sine है।
इसको मैं थ्री नाम दे देता हूं क्योंकि फर्स्ट और सेकंड में पहले नाम दे चुका हूं, है ना, तो ये थ्री नाम दे दिया मैंने इसको। अब मैं Triangle के बारे में बात कर रहा हूं, इन Triangle किसके बारे में बात करूंगा भाई, सी बी एम के बारे में, है ना, सी बी एम। अरे भाई इस Triangle के बारे में बात कर ली, Triangle के बारे में बात करेंगे कि नहीं करेंगे, है ना।
Yes sir. करेंगे।
तो ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री के जस्ट सामने वाला क्या है, बीसी, ये तो हो गया हमारा हाइपोटेन्यूस, है ना।
Yes sir.
अरे भाई 90 डिग्री है, 90 डिग्री के जस्ट सामने वाला क्या होता है? हाइपोटेन्यूस, है ना।
Hypotenuse.
और मान लो मैं सी वाले एंगल की बात कर रहा हूं तो थीटा के जस्ट सामने वाला क्या होगा? परपेंडिकुलर।
Yes sir.
Yes sir.
तो अगर मैं यहां पर साइन सी निकालूं, साइन सी, तो बोलो क्या होगा?
M B upon A.
B M upon A होगा,
Yes sir.
है ना। तो यहां से मैं बी एम की वैल्यू निकाल सकता हूं क्या?
Yes sir.
क्या होगा बेटा? ए साइन सी, है ना।
C.
इसको 4 नाम दे दिया। अब मैं जैसे हमने पिछले वाले में किया था, जब हम ए से यहां पर परपेंडिकुलर डाल रहे थे, दो इक्वेशन बनी थी, दो फर्स्ट में सेकंड का डिवाइड किया था कि नहीं किया था?
हाँ।
किया था।
वैसे ही यहां पर 3 में 4 से हम डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। तो इक्वेशन 3 डिवाइड बाय 4 हम कर रहे हैं। सो यहां पर हम बी एम अपॉन बी एम, भाई left hand side left hand side में डिवाइड कर देंगे और right hand right hand side में डिवाइड कर देंगे। C sine A upon A sine C.
C.
So ये वापस से क्या हो जाएगा बेटा? 1 हो जाएगा।
One.
क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, A upon sine A is equal to C upon sine C.
Yes sir.
Sine C.
अब आपको रिलेशंस पता लगने लगे होंगे कि हम हर बार एक ही काम कर रहे हैं, है ना।
Yes sir.
हमने ऐसा प्रीवियस केस में किया था, हमने यहां से परपेंडिकुलर डाला था, ठीक वैसा ही हम बी से जब परपेंडिकुलर डाल रहे हैं उस केस में कर रहे हैं।
Yes sir.
तो यहां पर रिजल्ट हमें पहले अल्फा मिला था, अभी हमें क्या मिल गया?
Beta.
बीटा मिल गया, है ना। अब ध्यान से देखना इस चीज को, यहां पर बोला है ए अपॉन साइन ए बराबर किसके है? सी अपॉन साइन सी के, है ना,
Yes.
Yes sir.
बीटा में। और अल्फा वाली मैं आप, आपके सामने यहां पर दिखा रहा हूं आपको, इसमें बोला है B upon sine B C upon sine C के इक्वल है, है ना।
Yes sir.
अगर मैं आपसे पूछता हूं कि राम का भाई श्याम है और श्याम का भाई मोहन है, तो बताओ मोहन और राम में क्या रिलेशन होगा?
भाई।
भाई बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, तो अगर A upon sine A B upon sine B के बराबर होगा और B upon sine B C upon sine C के बराबर होगा, तो भाई तीनों ही बराबर होंगे कि नहीं होंगे?
यस सर।
होंगे।
होंगे।
हाँ, तो हम, आ, हम क्या कह सकते हैं भाई, अल्फा और बीटा से हम क्या कह सकते हैं,
भाई भाई।
है ना भाई, अल्फा एंड बीटा हम क्या कह सकते हैं भाई,
Yes sir.
यस।
है ना। A upon sine A is equal to B upon sine B is equal to C upon sine C,
Yes sir.
है ना। तो ऐसे निकल के आया बच्चों, ठीक है।
Yes sir.
तो अब आपको बस मेरा एक काम था, आपको एक बार प्रोसीजर दिखाना, आपको जाकर के घर बार एक घर पे एक बार ये वापस से अपनी कॉपी में रिपीट करना है, उससे आपकी फ्लुएंसी बढ़ेगी, क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे पूछने के चांसेस कम होते हैं, जैसा कि मैं आपसे बोल रहा हूं हर बार आप क्वेश्चंस जब करेंगे, हम जब क्वेश्चंस करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि क्वेश्चंस में कुछ जगह आपको ये चीजें भी पता होनी चाहिए, इनसे काफी सपोर्ट मिलता है क्वेश्चन में, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
सो ये हमने साइन रूल के बारे में बात कर ली। अब हम नेक्स्ट बात कर रहे हैं कोसाइन रूल, है ना।
Yes.
Yes sir.
सेकंड बात कर रहे हैं हम कोसाइन रूल, ठीक है ना। थोड़ा सा आपको ये बोरियत हुई होगी थोड़ी सी, इससे पहले वाला जो पढ़ा है जिसमें, है ना, नहीं हुई?
No sir. No sir.
अगर नहीं हुई तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना। अगर हुई भी होगी तो भी उसको थोड़ा सा आप कैच करो, है ना, फिर यहाँ पर इसके बाद में आपको बोरियत नहीं होगी, है ना। देखो कोसाइन रूल हम किस तरीके से प्रूव करेंगे, कोसाइन रूल क्या होता है।
Yes sir.
पहली बात तो ये कि कोसाइन रूल जो है, होता है ना, जिस तरीके से साइन रूल होता है, साइन रूल में क्या होता है बेटा, हम ए अपॉन साइन ए बोलते हैं, बी अपॉन साइन बी बोलते हैं, सी अपॉन साइन सी बोलते हैं। और इसका स्टेटमेंट मैंने आपको लिखवाया था कि कोई भी साइड जो होती है वो उसके ऑपोजिट एंगल के साइन के प्रोपोर्शनल होती है, है ना। तो ये बेसिकली साइन रूल कहता था।
Yes sir.
उसी तरीके से आप देखो वहां पर हमने क्या किया था कि साइड्स और एंगल के बीच में रिलेशन की हम बात कर रहे थे। A is directly proportional to sine of A, इसका मतलब क्या है कि जिस तरीके से ए, ए जो एंगल है उसका साइन जिस तरीके से चेंज हो रहा है, उसी तरीके से कौन चेंज हो रहा है बेटा, वो साइड चेंज हो रही है ए, है ना।
Yes sir.
क्योंकि प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है कि जिस रेशियो में आपका एंगल बढ़ रहा है या आपका एंगल बढ़ रहा है, उसी एंगल में आपकी साइड भी क्या हो रही है, बढ़ रही है या घट रही है। बात समझ में आ रही है बेटा आपको?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो सेम वे में कोसाइन रूल भी हमें साइड्स और एंगल्स के बीच में कुछ रिलेशन शो कर बताता है। अब वो रिलेशन क्या होता है वो मैं आपको यहां पर बताने जा रहा हूं, ठीक है।
Yes sir.
सो अब बात कर रहे हैं हम कोसाइन रूल के लिए। सो, आपको कोसाइन रूल के लिए वापस से मैं आपको एक Triangle बनवाऊंगा। ये देखिए, ये Triangle है ए बी सी, ठीक है। आप ध्यान से देखना, वापस से हम वही कार्य कर रहे हैं जैसा कि हम पहले करते आए हैं, ठीक है ना।
Yes
ये
Yes sir.
sir.
देखो, मैं वापस से क्या कर रहा हूं, ए से परपेंडिकुलर डाल रहा हूं बी के बीसी के ऊपर, है ना? और बीसी के ऊपर डाल रहा हूं तो आपकी बार मैं इसे बोल रहा हूं एल ही बोल देता हूं, जैसा कि पहले हम बोल चुके हैं।
Yes sir.
Yes sir.
अब यहां पर भी वापस से ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया कि नहीं हो गया,
हो गया।
हो गया।
ठीक है ना। पहले हम पढ़ रहे थे साइन रूल, तो हम क्या निकाल रहे थे बार बार?
Sine.
साइन में।
साइन, हर बार साइन ही निकाल रहे थे।
Yes sir.
सिमिलरली कॉन्सेप्ट देखो आप, यहां पर हम निकाल रहे हैं कोसाइन रूल, तो बार बार आप किसकी बात करेंगे हम?
कोस
Cos C.
कॉस की, लेकिन आपको बार बार नहीं करनी है, अब अब एक ही बार करेंगे, ठीक है ना। और रिजल्ट वो जो साइक्लिक ऑर्डर है ना उसके अकॉर्डिंग हम दे देंगे, ठीक है।
Yes sir.
बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, in triangle A B C A B L है ना, ये वाला Triangle की मैं बात कर रहा हूं अभी, ए बी एल। अब आप मुझे बताओ, इसमें मैं आपकी बार फाइंड करना चाहता हूं कॉस, कॉस के बारे में बात कर रहा हूं, और कॉस बी किस एंगल के बारे में बात कर रहा हूं, बी के बारे में। तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि कॉस बी क्या होगा?
B upon H.
B L upon
हम्म, अब आप बताइए।
B L
B upon H, B upon H, ये होता है कि नहीं होता?
H.
होता है।
Yes sir.
आप बताओ मुझे बेस कौन सा होगा और हाइपोटेनस कौन सा होगा?
B L base होगा।
B L
BL, very good. BL तो क्या होगा बेटा?
S
बेस और स्मॉल सी
बेस, और स्मॉल सी क्या?
hypotenuse
hypotenuse.
हाइपोटेनस, वेरी गुड, आपने सारा काम कर दिया अब, ठीक है ना। इसी तरीके से अगर बाई चांस मैं बात करता in triangle A C L के बारे में, तो बताओ वहां से कॉस सी के बारे में मैं बात कर रहा हूं, मुझे बताओ कि कॉस सी के बारे में अगर मैं बात कर रहा हूं तो इस एंगल के बारे में बात कर रहा हूं। तो आप मुझे बताइए कि कॉस सी क्या होगा?
Yes sir.
C L upon small B.
C L upon
C L upon
small B
small B, very good, ठीक है।
Yes sir.
सो ये आपने काम कर ही दिया, सी होगा ये। बस हमारा काम जो है लगभग खत्म हो गया है। अब देखो आप यहां से मैं लिख सकता हूं B L is equal to C cos B, लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता,
लिख सकते हैं।
लिख सकते हैं।
है ना?
Yes sir.
सी कॉस सी भी लिख दें यहां पर, देखो आप, है ना, थोड़ा सा अब दिख रहा है ना बराबर, C cos B.
Yes sir.
मैंने नाम दे दिया मान लो इक्वेशन वन, फिर वापस से, है ना, और यहां से मैं सी एल निकाल लूंगा, कितना होगा बेटा?
Yes sir. B C
बी कॉस, इसको मैं टू नाम दे दूंगा।
C.
अब आ जाइए वापस से in triangle A B L में, ये राइट एंगल Triangle है या नहीं है,
है।
Yes.
है ना। अब राइट एंगल Triangle में एक और प्रॉपर्टी होती है जो आप, जो कि आपको पता होना चाहिए, वो होती है पाइथागोरस थ्योरम। क्या आप जानते हो
Yes sir.
क्या होता है बेटा ये?
H square is equal to P square plus B square.
H square is equal to P square plus B square, very good. अब मुझे बताओ ए बी एल में एच कौन है?
C
Hypotenuse small c, very good very good, small c, small c square लिख दूं फिर तो।
Yes sir.
अच्छा मुझे बताओ पी क्या है? P perpendicular
A upon L.
A L, ए एल परपेंडिकुलर कौन है?
हाँ। A L.
A L है ना, तो यहां लिख सकता हूं मैं A L square.
Yes sir.
Base क्या है?
B L.
इस यहां लिख सकता हूं B L square.
Yes sir.
अब यहां देखो आप, ये C square is equal to, अब ध्यान से देखो ये ए एल जो है इसको तो मैं एज इट इज ही रख रहा हूं अभी फिलहाल। ये जो बी एल है, बी एल जो है इसको क्या मैं ऐसे नहीं लिख सकता क्या कि ए में से मैं क्या माइनस कर दूं, सी एल?
Yes sir.
लिख सकता हूं?
Yes sir.
तो इसको मैं लिख सकता हूं ए माइनस एल सी या सी एल।
Yes sir.
इसका स्क्वायर कर दूं?
Yes sir.
सो अब आपको ये तो पता ही होगा कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है?
A square plus B
A square plus B square plus
minus two A B.
Minus two A B, क्योंकि ए माइनस बी के बारे में बात कर रहे हैं ना। तो यहाँ हो जाएगा A square plus C L square minus two into A into C L, ये होगा कि नहीं होगा?
होगा,
है ना। और ये होगा तो अब देखो मुझे नई स्लाइड लेनी पड़ेगी, ले लेता हूं मैं, दो तो नहीं आ गई। C square is equal to A L square, मैं वापस से वही रिजल्ट लिख रहा हूं जो हमारे पास आया था प्रीवियस में,
Yes sir.
Plus A square plus C L square minus two A into C L, ये रिजल्ट आया था।
Yes sir.
मैं क्या कर रहा हूं देखो इधर, C square is equal to A L square यहां पर लिखा हुआ है। मैं क्या करता हूं, ये सी एल जो स्क्वायर है ना इसको इसके साथ में लिख दे रहा हूं, इन दोनों को मैं साथ में लिख दिया, प्लस ए स्क्वायर अपनी जगह पर और minus two A into C L अपनी जगह पर। क्या ऐसे कर सकते हैं?
Yes sir.
कर सकते हैं ना। अब आप देखो यहां लिखा हुआ है A L square plus C L square, ऐसा ही लिखा हुआ है।
Yes sir.
अब यहां देखो आप A L square plus C L square, बताओ क्या होगा अगर मैं इस Triangle में बात करूं तो?
स्मॉल बी का स्क्वायर।
स्मॉल बी का स्क्वायर, वेरी गुड। आपको समझ में आ गया होगा हम पाइथागोरस थ्योरम लगा रहे हैं यहाँ पर।
Yes sir.
तो बेसिकली ये क्या हो गया हमारा?
Small B square.
Small B square plus A square हमने एज इट इज लिख लिया, माइनस टू ए इंटू, अब ये देखो सी एल हमने निकाला था, देखो सी एल हमने निकाला था, क्या था? B cos by equation two हम ये लिख सकते हैं C L is equal to B cos C.
B cos
So C L is equal to B cos क्या था, B cos C, B C, B cos C है ना, बी कॉस सी था, ऐसा लिख सकते हैं ना।
Yes sir.
अच्छा, तो यहाँ पर अब देखो मैं two A B cos C को एक तरफ लेके जाता हूँ, पॉजिटिव कर देता हूँ, इसको right hand, uh, left hand side में लेके जा रहा हूँ, और ये जो सी स्क्वायर है ना इसको मैं राइट हैंड साइड में लेके आऊंगा, ठीक है। सो ये इसका two A B cos C उधर जाके क्या हो जाएगा,
Yes sir.
Positive.
पॉजिटिव हो जाएगा, और यहां पर क्या होगा, A square plus B square तो एज इट इज, ये तो इसी, इसी साइड में थे, और ये सी स्क्वायर उठ करके क्या आ जाएगा, सी स्क्वायर।
Negative.
तो बताओ कॉस सी क्या आ गया बेटा, A square plus B square minus C square upon A B.
B square minus C square. Two A B.
तो ये बेटा आपका क्या होता है, कोसाइन रूल होता है। क्या होता है बेटा, कोसाइन।
Cosine rule.
कैसे आया आपको एक बार तो समझ में आया ना,
Yes sir.
आपको घर पे एक बार खुद से जाकर के अपनी कॉपी में दोबारा से इसको करके देखना है। आज का काम केवल मैं इतना ही दूंगा आपको, कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं, कुछ नहीं है ना, केवल आपको कल जाकर के यही काम करना है कि जो भी हमने सीखा है आप एक बार उसको अपनी कॉपी पर नोट आउट करके एक बार देखें उसको कि किस तरीके से हमने इसको प्रूव किया है, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
तो अब देखो यहां पर इसको याद रखने का तरीका क्या होता है। देखो यहां पर कॉस सी के बारे में बात कर रहे हैं हम,
Yes sir.
तो यहां पर देखो जो एंगल यहां पर होगा ना वही एंगल यहां पर माइनस में सी स्क्वायर की फॉर्म में होगा। जैसे यहां पर सी एंगल है तो सी साइड वाले का स्क्वायर का हम माइनस करेंगे, है ना।
Yes sir. Yes. Yes sir.
Sir.
जो रिमेनिंग साइड है, जैसे यहां पर सी की बात कर रहे हैं तो, अ, बची हुई साइड कौन सी होगी, A and B, तो उनके स्क्वायर का यहां पर एडिशन हो जाएगा, और डिवाइड में जो यहां पर साइड हम यूज में ले रहे हैं जैसे ए और बी, उसी को नीचे टू ए बी में लिख देंगे, यानी टू के साथ में लिख देंगे, ठीक है।
A and B.
Yes sir.
Yes sir.
लो कि मैं आपसे पूछता कि बताओ कॉस ए क्या होगा, तो अब आप बताओ कॉस ए क्या होगा,
B square plus C square minus A
Plus C square
C square plus C square minus A square
minus A square upon two B C.
upon two B C
upon two B C. Very good बेटा, है ना। बताओ साइक्लिक ऑर्डर से कितना आसान हो गया ना हमारा काम,
Yes sir.
वरना अपन को ये भी प्रूव करना पड़ता, ये भी ऐसा ही निकलता हालांकि, ठीक है ना, लेकिन हमें उससे मतलब नहीं है। हमने एक सीख लिया, हमें पता चल गया भाई प्रोसीजर किस तरीके से हम यहां पर पहुंचे हैं, ठीक है। तो अब हमें यहां पर साइक्लिक ऑर्डर से हम निकाल सकते हैं। बताओ कॉस बी क्या होगा,
A square plus C square
minus B square
minus B square
B square upon
upon two
divide by
two A C.
A C.
two A C. So ये आपका क्या हो गया, कोसाइन रूल हो गया। तो साइन रूल और कोसाइन रूल समझ में आया आपको,
Yes sir.
ठीक है। तो ये फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, प्लस प्रोसीजर आपको याद रखना है किस तरीके से आया, ठीक है। अब मैं सोचता हूं कि एक क्वेश्चन तो कम से कम आज के दिन में हो जाना चाहिए, है ना, एक क्वेश्चन तो कर ही लेते हैं, तो कि, ताकि थोड़ा आपको भी ऐसा लगेगा कि नहीं यार कुछ तो पढ़ा है आज हमने।
Yes sir. Yes sir.
जैसे कि ये क्वेश्चन आ गया, बोला कि इन Triangle एबीसी, अब Triangle एबीसी की बात कर रहा है, जैसे कि हमने अभी Triangle एबीसी कंसीडर करा, ठीक उसी तरीके से small A is equal to आपको दे रखा है टू, है ना।
Yes sir.
Yes sir.
स्मॉल ए का मतलब क्या, कौन सी साइड दे रखी है आपको,
BC.
B.
बीसी, है ना, बीसी, बीसी।
Yes sir.
अच्छा मुझे बताओ कि ये small B is equal to three दे रखा है, इसका मतलब कौन सी साइड दे रखी है आपको,
AC.
A S C.
ए सी, है ना। और हमें दे रखा है sine A is equal to two by three.
Two by three.
हमें क्या करना है, एंगल बी फाइंड आउट करना है,
Yes.
Yes sir.
ठीक है ना। अब देखो हम अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पर साइन की वैल्यू दे रखी है हमें, है ना, और हमें दो साइड दे रखी है।
Yes sir.
क्या हमें तीसरी साइड गिवन है?
Yes sir.
नहीं गिवन ना,
इससे Pythagoras sir.
नहीं। पाइथागोरस से कैसे लगाएँगे, हमें तो Triangle बोला ही नहीं कि राइट एंगल Triangle है, उसने बोला है Triangle एबीसी। ये लो, क्या ये राइट एंगल Triangle है?
No sir.
नहीं है। तो क्या आप इसमें क्या पाइथागोरस थ्योरम से तीसरी साइड निकाल सकते हैं?
No sir.
नहीं निकाल सकते, है ना। सो आपको यही चीज सोचनी है। वेरी गुड, आपने ये सोचा कि पाइथागोरस थ्योरम से सर तीसरी निकाल लेना, लेकिन ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा वो मैंने आपको रीजन बता दिया।
Yes sir.
सो यहां पर आपको क्या करना है, गिवन डेटा के अकॉर्डिंग ए और बी दे रखा है और आपसे ए दे रखा है और बी आपसे पूछा है, तो क्या मैं यहां पर साइन रूल लगा दूं डायरेक्ट?
Yes sir.
क्यों लगा रहा हूं, उसके पीछे रीजन है। देखो B upon sine B is equal to A upon sine A से स्टार्ट करते हैं। A upon sine A is equal to B upon sine B. अब इक्वल टू में सी अपॉन साइन सी भी होता है, होता है कि नहीं होता?
Yes sir होता है।
लेकिन यहाँ सी के बारे में बात कर रहा है क्या?
No sir.
नहीं, यहाँ पर सी के बारे में बात हो ही नहीं रही है। यहाँ पर केवल ए बी और साइन ए के बारे में बोल रखा है। मींस आपको यहाँ पर ए बी और साइन बी आपको गिवन है, साइन ए पूछा है। सिंपल सा आप यही लगाना पड़ेगा कि नहीं लगाना पड़ेगा? बोलो,
Yes sir.
लगा दे।
Yes sir.
ए की जगह मैं रख दूंगा टू, साइन ए की जगह मैं क्या रखूंगा बोलो, two by three is equal to B की जगह क्या रखूंगा, थ्री अपॉन यहां पर आ जाएगा साइन बी।
By three. Three. Sine B.
ठीक है, टू से ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, ये थ्री ऊपर चला जाएगा कि नहीं चला जाएगा, है ना?
चला जाएगा।
तो यहां आ जाएगा three is equal to three upon sine B.
Nine.
बोलो होगा कि नहीं होगा?
होगा।
ये साइन बी उधर चला जाएगा राइट हैंड साइड में, सॉरी लेफ्ट, तो three sine B Is equal to three आ जाएगा।
Yes sir. Yes sir.
बताओ साइन बी की वैल्यू क्या निकली बेटा?
वन.
वन। अच्छा मुझे बताओ साइन थीटा की वैल्यू वन कहाँ होती है, किस एंगल पे होती है?
Nine pi by two.
हम्म, pi by very good, 90 degree पर होती है ना।
Pi by two.
सो मैं यहाँ लिख सकता हूँ बी इज इक्वल टू क्या होगा बेटा?
Yes sir. Pi by two.
पाई बाई टू होगा। बोलो आ गया कि नहीं आ गया, है ना?
आ गया।
सो आज आपको समझ में आया सब कुछ, कोई दिक्कत,
No sir.
कोई दिक्कत तो नहीं है,
No sir.
है ना? जो मैं बोल रहा हूँ वैसे काम करते चलो, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन तो बनेंगे ही, अपन ही दोनों मिलकर के बैठ के करेंगे, है ना? आप, आप करोगे फिर मैं करूंगा, ऐसे क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट सोल्व होंगे ही होंगे। लेकिन सिर्फ आपका काम ये है आज कि आप जितना मैंने आप, आ, आज आपको कराया है और जिस तरीके से कराया है, आपको ठीक वैसे ही घर पे जाकर के एक रफ कॉपी लेनी है और उस रफ कॉपी में वापस से राइट आउट करना है सेम तरीके से, ठीक है?
Yes sir.
ओके, फिर आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट सेक्शन में करते हैं, ठीक है?
Yes sir.
Thank you.